namojinanam नमो नमो। जब जब हम ये namojinanam बोलते हैं, इस भाव से एक एक अक्षर को, एक एक शब्द को अर्थ में कन्वर्ट करते हुए, भाव में कन्वर्ट करते हुए हमारे हृदय के अंदर इसका विस्फोट करेंगे। और ये विस्फोट करते हुए हर क्षण हर पल इस भाव में रहेंगे, नमो भाव में, अहो भाव में, शरण भाव, समर्पण भाव। namojinanam, namojinanam, namojinanam.
namojinanam. सो इस namojinanam पद का अर्थ चिंतन किया आपने, और ऐसे अर्थ चिंतन, अभी चिंतनात्मक कार्य करना है हमें। पहले नौ दिन हम श्रोता बन के आए थे, अब चिंतनात्मक कार्य करना है। तो जैसे जैसे स्वचिंतन, स्वतंत्र और स्वचिंतन करेंगे, वैसे वैसे हमारी जागृति बढ़ेगी। अभी सवाल जवाब लेते हैं। चलो रेखा जी, आपसे शुरू करते हैं। रोज आप सब लोग अपने सवाल लेकर आना।
एको एको जीरो करना था, एको।
Namojinanam गुरुजी। जैसे हम राधे श्याम राधे श्याम बोलते हैं, जैसे नेम और राजुल की प्रीत नौ बहू की थी, और जब नेम जी को पता था कि उनको अभी उनको उनको शादी करनी नहीं थी, फिर भी वो तोरण तक पहुँचे थे, क्योंकि उनको राजुल को निकालनी थी वहाँ से, उनका भी आत्मा का कल्याण करना था। तो अब हम लोग रा, राजुल नेम राजुल नेम क्यों नहीं बोलते, राधे श्याम राधे श्याम क्यों बोलते हैं?
कौन राधे श्याम बोलता है? राजुल नेम को राधे श्याम बोलते हैं तो
राधे श्याम राधे श्याम बोलते हैं ना हम राधे कृष्ण के लिए, सब लोग बोलते हैं, सब लोग।
हम लोग बोलते हैं, हाँ हाँ। तो
तो हम लोग राजुल नेम राजुल नेम कभी नहीं बोलते ऐसा।
उसमें क्या है, राधे श्याम के अंदर संगीत है, शब्द के अंदर संगीत है, समझे? तो कोई कोई नाम ऐसे होते हैं कि नाम के अंदर संगीत होता है, तो उसके लिए भजन कीर्तन करने के लिए आसान होता है। ऐसा किसने कहा नेम राजुल का नहीं है? नेम राजुल की कहानी हमारी कितनी है, हमने कितनी बताई है। हाँ, हमने तो पूरी शादी का वो पूरा वर्णन किया है। शांतिलाल शाह के पद सुने हैं क्या आपने कभी? हम्म। सुर सरणाई ना सुर वागे, कई जानैया नाचवा लागे। આવી આવી રે ને મજીની જાન રે, આવી આવી રે ને મજીની જાન રે, આવી આવી રે ને મજીની જાન રે, આવી આવી રે ને મજીની જાન રે. હે આવી રે આવી રે આવી રે ભાઈ, હે આવી રે આવી રે આવી રે ભાઈ, કઈ જાનૈયો નાચવા લાગે, કઈ જાનૈયા નાચવા લાગે. એ તો યાદવ કુળની જાન રે, ભાભી આવી રે ને મજીની જાન રે, આવી આવી રે ને મજીની જાન રે. હે આવી રે આવી રે આવી આવી આવી, હે આવી રે આવી રે આવી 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 રે. આ जी बोलो राजुलनी नेम। अरे उसकी तो बहुत लंबी कहानी है, तीन घंटे तक हम उसकी कहानी बताते हैं नेम राजुल की, और एक एक उसका दृश्य है। ऐ झाज पकवाच वड़ी शरणाई न साजता की आनंद आज छवायो। अरे कितना वो भी तो याद नहीं आ रहा है मेरे को, ये एकदम एक वो हमारी सब रिकॉर्डेड है। आप कुछ भी बोलो सब विषय है यहाँ पर, ऐसा नहीं है खाली राधे श्याम, हाँ तेरे भी श्याम मेरे भी श्याम <laughs> सबके श्याम राधे श्याम है। तो आपको राधे राधे नहीं जमता, बोलो राजुल राजुल नेम राजुल। ऐसा नहीं है, ऐसा हाँ ये देखो ये सब है ना किरदार है, और हमें क्या करना है, हमें उनके गुण के माध्यम से, अभी क्या हमने देखा बीस स्थानक में कि गुण के ऊपर ध्यान दो, पात्र तो हम कोई भी सिलेक्ट करें। हाँ सिया राम सिया राम सिया राम जय राम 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 जय श्याम सिया राम। अभी इसमें सीताराम आ गए तो आप बोले कि अभी सीताराम आ गए, अभी राधे श्याम आ गए, हैं हमारे नेम राजुल कहाँ गए, फिर और कोई जोड़ी है क्या? हाँ फिर श्रीपाड़ महीना कहाँ कहाँ आ गए, उनके भी रास है। तो वो तो साहित्य है, अपना भाव कहाँ लगता है, कैसे लगता है, और हम नृत्य कर सके, नाच गान कर सके। मेन कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट ये है हम गुण को पकड़ना है। नाम क्या बोलते हैं महत्व का नहीं है, गुण को पकड़ो। हम जैन है, अरे जैन वो क्या है, सब बकवास है। गुण आधारित, भगवान ने कहा गुण को पकड़ो, बीस स्थानक में है यही बताया, Arihant के गुण पकड़ो, सिद्ध के गुण पकड़ो। अभी आगे आएगा कितने गुण बताएंगे भगवान कि कौन से कौन से जोन में क्या क्या गुण पकड़ने हैं हमें, कैसे कैसे गुण पकड़ के हमें आगे बढ़ना है। गुणानुवाद करो। एक बोला ना पहले भगवान ने शुरू में ही कहा, ज्ञान नु ऐश्वर्य नु गुण समूह नु, ज्ञान का ऐश्वर्य का गुण समूह का अंतिम चरण। तो गुण का गुण कीर्तन करने से गुण मिलते हैं। फिर किसके गुण गाते हैं महत्व का नहीं है, गुण महत्व के है। समझ गए ना, गुण महत्व के है। वो दिव्यता के गुण है, वो दिव्यता हमारे अंदर प्रकट हो, जिस गुण का हम कीर्तन करते हैं। अब लोगस्स उज्जो गरे धम्मति ये क्या है? गुण कीर्तन है। हाँ, उस दिन बोले थे ना, आदि से हम लोग सुमति तक पहुंचे थे, पद्म प्रभु तक पहुंचे थे। तो चलो आगे बढ़ते हैं, आज सुपार्श्वनाथ से आगे बढ़ते हैं।
સુપાર્શ્વનાથ બોલ, સુપાર્શ્વનાથ બોલ, સુપાર્શ્વનાથ બોલ, સુપાર્શ્વનાથ બોલ.
બોલ સુપાર્શ્વનાથ બોલ.
પાર્શ્વ બનવું હોય તો સુપાર્શ્વનાથ બોલ. પાર્શ્વ
પાર્શ્વ બનવું હોય તો સુપાર્શ્વનાથ બોલ.
સુપાર્શ્વનાથ બોલ, સુપાર્શ્વનાથ બોલ, સુપાર્શ્વનાથ.
સુપાર્શ્વનાથ બોલ, સુપાર્શ્વનાથ બોલ.
પથ્થરને પણ કંચન બનાવે સુપાર્શ્વનાથ બોલ.
પથ્થરને પણ કંચન બનાવે સુપાર્શ્વનાથ બોલ.
ચંદ્ર પ્રભુ બોલ, ચંદ્ર પ્રભુ બોલ,
ચંદ્ર પ્રભુ બોલ, ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
ચંદ્ર પ્રભુ, ચંદ્ર પ્રભુ, ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
ચંદ્ર પ્રભુ ચંદ્ર પ્રભુ ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
નિર્મલ હોના હો તો ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
નિર્મન બનના હોય તો ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
પવિત્ર બનના હો તો ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
પવિત્ર બનના હો તો ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
ચંદ્ર પ્રભુ બોલ, ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
ચંદ્ર પ્રભુ બોલ, ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
ચંદ્ર જૈસા સૌમ્ય બનને ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
ચંદ્ર જૈસા સૌમ્ય બનને ચંદ્ર પ્રભુ બોલ.
સુવિધિનાથ બોલ, સુવિધિનાથ બોલ.
સુવિધિનાથ બોલ, સુવિધિનાથ બોલ.
સુવિધા ચાહીએ તો સુવિધિનાથ બોલ.
સુવિધા ચાહીએ તો સુવિધિનાથ બોલ.
સુવિધિનાથ બોલ, સુવિધિનાથ બોલ.
સુવિધિનાથ બોલ, સુવિધિનાથ બોલ.
સુવિધિ में रहना हो तो સુવિધિનાથ બોલ.
સુવિધિ में रहना हो तो સુવિધિનાથ બોલ.
शीतलनाथ बोल, शीतलनाथ बोल।
शीतलनाथ बोल, शीतलनाथ बोल।
सभी अवस्था में शीतल बनना शीतलनाथ बोल।
सभी अवस्था में शीतल बनना शीतलनाथ बोल।
शीतल शीतल बोल, शीतल शीतल बोल।
शीतल शीतल बोल, शीतल शीतल बोल।
शीतल बनना हो तो शीतल शीतल बोल।
शीतल बनना होए तो शीतल शीतल बोल।
श्रेयांसनाथ बोल, श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेयांसनाथ बोल, श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेयम चाहिए तो श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेय चाहिए तो श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेयांसनाथ बोल, श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेयांसनाथ बोल, श्रेयांसनाथ बोल।
हर जीव को श्रेय दिलाए श्रेयांसनाथ बोल।
हर श्री में श्रेय दिलाए श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेय दिलाए श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेय दिलाए श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेयांस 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 श्रेयांसनाथ बोल।
श्रेयांस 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 श्रेयांसनाथ बोल।
वासु पूज्य बोल, वासु पूज्य बोल।
वासु पूज्य बोल, वासु पूज्य बोल।
पूज्य में वास करना वासु पूज्य बोल।
पूज्य में वास करना वासु पूज्य बोल।
देव गुरु की कृपा लेना वासु पूज्य बोल।
देव गुरु की कृपा लेना वासु पूज्य बोल।
वासु पूज्य वासु पूज्य वासु पूज्य बोल।
वासु पूज्य वासु पूज्य वासु पूज्य बोल।
वासु पूज्य बोल, वासु पूज्य बोल।
वासु पूज्य बोल, वासु पूज्य बोल।
वासु पूज्य वासु पूज्य वासु पूज्य बोल।
वासु पूज्य वासु पूज्य वासु पूज्य बोल।
मल हटाना हो तो विमल विमल बोल।
मल हटाना हो तो विमल विमल बोल।
आत्मशुद्धि करने लिए विमल विमल बोल।
आत्मशुद्धि करने के लिए विमल विमल बोल।
विमल नाथ बोल, विमल नाथ बोल।
विमल नाथ बोल, विमल नाथ बोल।
आत्मा से मल हटाने विमल नाथ बोल।
आत्मा से मल हटाने विमल नाथ बोल।
चित्त शुद्धि करने के लिए विमल नाथ बोल।
चित्त शुद्धि करने के लिए विमल नाथ बोल।
विमल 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 नाथ बोल।
विमल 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 नाथ बोल।
अनंत नाथ बोल, अनंत नाथ बोल।
अनंत नाथ बोल, अनंत नाथ बोल।
अनंत बनना हो तो अनंत नाथ बोल।
अनंत बनना हो तो अनंत नाथ बोल।
अनंत आनंद बोल, अनंत आनंद बोल।
अनंत अनंत बोल, अनंत अनंत बोल।
अनंत बनना हो तो अनंत आनंद बोल।
अनंत बनना हो तो अनंत अनंत बोल।
अनंत नाथ बोल, अनंत नाथ बोल।
अनंत नाथ बोल, अनंत नाथ बोल।
अनंत बनना हो तो अनंत नाथ बोल।
अनंत बनना होए तो अनंत नाथ बोल।
अनंत बनना हो तो अनंत नाथ बोल।
अनंत बनना होए तो अनंत नाथ बोल।
अनंत बनना हो तो अनंतनाथ बोल। कल से आगे बढ़ेंगे धर्मनाथ से। तो इस प्रकार ये हमारे तीर्थंकर परमात्माओं के नाम मंत्र है, नाम मंत्र। तो जो हम लोगस बोलते हैं, बृहद शांति के अंदर भी नाम लेते हैं, ऋषभ अजित संभव अभिनंदन सुमति पद्म प्रभु सुपार्श्व चंद्र प्रभु सुविधि शीतल श्रेयांश वासुपूज्य विमल अनंत धर्म शांति कुंतु अर मलि मनीसूरत नमी नेमी पार्श्व वर्धमान स्वामी। इसी प्रकार लोगस में भी आता है। तो ये मंत्र है, वो मंत्र का Nam Smaran. जैसे जितना जितना हम भाव से, गुण से, ये गुण कीर्तन है ये सब। तो कौन से गुण कीर्तन से क्या लाभ होता है? अभी हमने जो तीर्थंकर परमात्मा के Nam Smaran किए, वो क्या किया कि ये गुण गा, ये गुण गाने से क्या गुण मिलेगा? बोला ना ऐसा, अनंत बनना हो तो अनंतनाथ बोल, चित्त शुद्धि करनी हो तो विमलनाथ बोल, हाँ, पूज्य को हमारे घर में बसाना है, दिल में बसाना है तो वासु पूज्य बोल, श्रेय पाना है तो श्रेयांशनाथ बोल, शीतल होना है तो शीतलनाथ बोल, हाँ, सुविधा जीवन में चाहिए तो सुविधिनाथ बोल, पवित्र निर्मल बनना है तो चंद्र प्रभु बोल, हाँ, पत्थर को भी कंचन बनाए सुपार्श्वनाथ बोल। तो ये हमारे तीर्थंकर परमात्मा के नाम, नाम मंत्र है, Nam Smaran है। वेद परंपरा में विष्णु नाम सहस्त्र नाम स्मरण होता है, हमारे यहाँ तीर्थंकरों का Nam Smaran होता है।